नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the news launcher. Rohtak में मैं हूं तो रोहतक के एक पत्रकार जिनको मेरे साथ आपने कई बार देखा होगा, धर्मेंद्र कंवारी, haryana के मेरे प्रिय पत्रकारों में से गिने चुने जो एक दो प्रिय पत्रकार हैं जिनको मैं भी सुनना चाहता हूं। जब haryana की बात होती है तो मैं वाकई सुनना चाहता हूं। दो तीन जो मेरे प्रिय पत्रकार हैं दिल के करीब, उनमें से एक है धर्मेंद्र कंवारी। बड़ा बे बेबाक अंदाज में एनालिसिस करते हैं और जो भीतर के समीकरण होते हैं ना सियासत में, सियासत में जो बाहर दिखता है वही हकीकत नहीं होती है। भीतर जो तार जुड़ते हैं उन तारों को बड़े अच्छे से जोड़ते हैं और उसमें पावर भी, करंट भी उन तारों तक पहुंचाते हैं। धर्मेंद्र कंवारी मेरे साथ हैं। रोहतक की सीटों के बारे में इनसे समझेंगे, लेकिन जब धर्मेंद्र कंवारी साथ में हो तो सिर्फ रोहतक तक नहीं सिमट सकते हम। haryana की भी बात होगी, खासकर अहिरवाल की बात होगी, क्योंकि अहिरवाल अभी न्यूज लॉन्चर से हमसे थोड़ा अछूता है। धर्मेंद्र भाई, स्वागत है आपका। और मैं बता दूं, धर्मेंद्र भाई का जो गुरुकुल है, गुरुकुल ऑफ पॉलिटिक्स, वो वाकई राजनीति का गुरुकुल है, जहां पर मैंने कहा ना कि भीतर के कनेक्शन जोड़े जाते हैं। धर्मेंद्र भाई नमस्कार, स्वागत है आपका।
नमस्कार आशीष जी, और इस शब्दों के लिए जो प्रिय शब्द है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है हम सब के लिए ना, और आपने मेरे लिए इस्तेमाल किया है, इसके लिए आपका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ।
हाँ।
और न्यूज लॉन्चर का मैं खुद भी प्रशंसक हूँ, भाऊ को और आपको बहुत लंबे समय से देख रहे हैं। हम तो चूँकि haryana ही कवर करते हैं, पर आप लोग राष्ट्रीय स्तर पे कवर करते हैं और अच्छी पत्रकारिता करते हैं, तो अच्छा लग रहा है आपसे बात करके।
शुरू करते हैं रोहतक से ही। रोहतक में बैठे हैं, शुरुआत रोहतक से। रोहतक की चार सीटें हैं, इन चार सीटों पर क्या उठा पटक है? ये सुनने में आ रहा है कि एक सीट पर न भाजपा है न Congress है, कोई निर्दलीय फंसा रखा है। जो रोहतक की सीट जहां हम बैठे हैं, यहाँ पर भी ग्रोवर साहब में और बत्रा जी में बड़ा तगड़ा कॉन्टेस्ट है। हालांकि मैं घूमा टहला, अभी मेरा भी व्यू यहाँ क्लियर नहीं हो पा रहा है कि कौन ऊपर कौन नीचे है, क्या है?
देख सर, आप रोहतक को जब बात करते हैं रोहतक की, तो केवल रोहतक को इन चार सीटों तक नहीं जोड़ के देखा जाना चाहिए, इनको पुराने रोहतक से जोड़ के देखना चाहिए।
हम्म।
रोहतक, सोनीपत और झज्जर, ये चौदह सीट हैं सर, और ये चौदह सीटें भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लिए नाक का सवाल होती हैं।
हम्म। हम्म।
और लोग चूंकि सरकार जब बनती दिख रही हो तो हुड्डा जी को सादर समर्थन इन पे मिलता है। अब भी अगर आप देखें तो इनमें से तेरह जो सीट हैं वो Congress के पास हैं।
ग्यारह सीट इन साथ। और अगर आप रोहतक की प्रॉपर बात करें तो रोहतक में केवल एक महम ऐसी सीट है जिसको हुड्डा जी नहीं जीत पाए हैं। वहाँ पे बलराज कुंडू अपने कामों की वजह से स्टैंड कर रहे हैं और तब भी स्टैंड कर रहे हैं जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कह रहे हैं कि लहर है। आप ये देखिए कि किसी सीट पे भूपेंद्र सिंह हुड्डा या दीपेंद्र हुड्डा चार चार कार्यक्रम नहीं करके आए हैं, लेकिन कुंडू वाली सीट ऐसी फंसी हुई सीट है जिसमें इनको चार बार वहां पे जाना पड़ा है और शायद ये और भी जाएंगे उस पर। तो कुंडू इनके सामने चट्टान बन के खड़ा है। हालांकि जो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं बलराम दांगी, उन्होंने अपने चुनाव को मैनेज किया है, मेंटेन किया है, लेकिन कुंडू मुकाबले में अभी बहुत मजबूती से खड़ा है। लास्ट तक चुनाव जब अब चूंकि दिन ही आठ नौ बज गए हैं, आप देखेंगे कि धीरे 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 एक दो सीटों को छोड़ के ये चौदह सीटों में मैं बारह सीटें कांग्रेस की आती हुई देख रहा हूँ।
कौन सी दो नहीं आ रही है?
दो सीटें, ये बड़ा टेक्निकल सवाल है वैसे, लेकिन मुझे लगता है कि दो सीटें जिन पे बहुत टफ मुकाबले हैं कि कुछ भी हो सकता है दाएं बाएं, वो एक गन्नौर की है और एक महम की है।
गन्नौर में क्या पेच? महम में तो कुंडू हैं, गन्नौर में क्या पेच है?
गन्नौर में देवेंद्र काद्यान है, अच्छा। जो कभी कांग्रेस में थे, फिर BJP में थे और अब निर्दलीय हैं। और गन्नौर में उसका पर्सनल आधार है बंदे का। और कई बार ऐसा होता है कि चीज़ें जब फोर्स करते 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 हैं ना, लोग उसके साथ सेंटिमेंट जुड़ जाते हैं। तो गन्नौर अभी देवेंद्र काद्यान काफ़ी मजबूत स्थिति में। दूसरा जो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं कुलदीप शर्मा जी, कुलदीप शर्मा जी ने अपने आसपास दुश्मन बहुत खड़े किए हैं कांग्रेस के अंदर ही, तो सारे उनको निपटाना चाहते हैं और उस निपटाने निपटाने के चक्कर में कहीं वो सीट कांग्रेस के हाथ से किस ना जाए, ऐसा अंदेशा है।
ये गन्नौर वही है और ये वही कुलदीप हैं जिनका टिकट मतलब मिलने से पहले ही विरोध शुरू हो गया था। गन्नौर में टिकट नहीं आया था, उससे पहले विरोध होने लगा था कि टिकट मिल गया तो हम खिलाफत करेंगे। ऐसा कम होता है कि टिकट मिलने के बाद बागी होते हैं, बगावत होती है। इनके टिकट मिलने से पहले सिर्फ आभास हुआ कि टिकट मिलेगा और बगावत शुरू हो गई थी। शायद पुतले उतले भी फूंके गए थे। ये मनीष ग्रोवर वाली जो सीट है आपकी हॉट सीट रोहतक वाली, इस पर भी चर्चा है। वो कप्तान साहब को धमकी देने वाले, एसपी को धमकी दिया था ग्रोवर ने, मनीष ग्रोवर ने। ये ग्रोवर कहाँ पर है मुकाबले में? भाई धमकी उमकी दिए थे तो कुछ तो होगा मसल पावर।
कोई मुकाबले में नहीं है जी, ये क्लियर कांग्रेस सीट जीत रही है रोहतक की, यहाँ कोई मुकाबला नहीं है किसी प्रकार का।
हम्म।
ये सिर्फ कह रहे हैं, एक रस्मी है। अगर यहाँ से डॉक्टर आदित्य बत्रा या मनमोहन गोयल को अगर बीजेपी टिकट देती तो शायद ये सीट मुकाबले में आ सकती थी, लेकिन आप ये देखिए कि टिकट मिली थी मनीष ग्रोवर को और लड्डू बटे थे बत्रा जी के घर पे।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो लेकिन चूंकि मनीष ग्रोवर जी जो haryana के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी, उनके खासम खास हैं, तो उनकी टिकट कोई काट नहीं सकता था, इसलिए वो टिकट ले आए।
हम्म।
तो कई जगह गलतियां सीट वितरण में Congress से भी हुई हैं और BJP ने भी की है, उनमें से एक ये भी रोहतक भी है।
अच्छा, सबसे हॉट सीट तो बहुत सारी हैं, लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सीट भी यहीं रोहतक में ही है, गांव भी यहीं पर है, सांगी गांव, गढ़ी सांपला किलोई, और हुड्डा खाप से ही भाजपा ने प्रत्याशी चुना है मंजू हुड्डा को। क्या ब- कुछ टक्कर होगी या एक तरफा चुनाव होगा?
एक तरफा चुनाव है जी। अगर सतीश नांदल जी ने मेरे ख्याल से पिछली बार पैंतालीस हज़ार के करीबन वोट लिए थे, अगर ये तीस एक हज़ार वोट भी ले ले मंजू तो काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री होगा इनके लिए।
हाँ। हाँ। हम्म।
haryana में सबसे ज़्यादा मार्जिन से जीते जाने वाली सीट है किलोई।
अच्छा, मतलब सांत्वना पुरस्कार यहाँ पर BJP को मिल सकता है। और सांत्वना में है कितना, तीस हजार मिल जाता है तो सांत्वना पुरस्कार हमारे धर्मेंद्र भाई के मुताबिक तीस हजार मिल जाए तो हाँ ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री है, सांत्वना पुरस्कार है। ए, और एक चौथी सीट मैं जेहन से मेरे थोड़ा मिस हो रही है।
कलानौर, कलानौर सीट है।
हाँ हाँ हाँ
कलानौर सीट पे शकुंतला जी विधायक हैं तीन बार की, लेकिन कलानौर पे शकुंतला खटक भी चुनाव नहीं लड़ती हैं, वहाँ पे चुनाव भूपेंद्र हुड्डा ही लड़ते हैं।
हम्म, हम्म, हाँ।
और कलानौर की ये खासियत है कि वहाँ जो एक बार नेता जीतता है वो लंबे समय चलता है। पहले वहाँ पे करतारी जी थी, वो कई बार चुनाव जीती, मंत्री रही, तो उस करतारी जी के बाद शकुंतला खटक जी का आगमन हुआ।
हम्म, हम्म,
वो ये तीन बार लगातार चुनाव जीत चुकी हैं और लॉयल्टी इनका एक सबसे बड़ा गुण है जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के प्रति इनका है।
हम्म,
इनके परिवार की सदस्य हैं, एंटी इनकम्बेंसी उनके खिलाफ बहुत है, लेकिन फिर भी लास्ट में लोग जाके वोट उन्हीं को डालाएंगे, क्योंकि दिख रहा है कि चलो सरकार आ जाए तो क्या पता कुछ काम हो जाए, तो जीत रही है।
हम्म, हम्म,
लेकिन शकुंतला खटक के भरोसे ये चुनाव नहीं जीता जा रहा भूपेंद्र सिंह हुड्डा की वजह से। यह पुराना जो रोहतक है, इसके जो कांग्रेसी हैं उनकी जो लड़ाई है वो टिकट वितरण तक की है।
हम्म, हम्म,
टिकट मिलने के बाद वो चुनाव भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के कंधों पे छोड़ देते हैं कि आपको मुख्यमंत्री बनना तो हमें जितवाओ, तो वो बाद में कोई फाइट नहीं करते।
हम्म, <laughs>
ये यहाँ के कांग्रेसियों की मतलब अदा है, तो वो अपना अपने एफर्ट छोड़ देते हैं सारे, फिर वो हुड्डा जी निकलते हैं उनके लिए।
हाँ,
अब देखो महम में चार चार बार जाना पड़ रहा है, तो अगर थोड़ा काम मेहनत करी होती पहले लगातार तो ऐसी नौबत नहीं आती।
हम्म। ये अंदाज़ बयां बड़ा ज़बरदस्त होता है धर्मेंद्र भाई का, और हरियाणवी अंदाज में वो जो व्यंग चुटीलापन वो भी रहता है। ए, सोनीपत की भी बात कर लेते हैं, जब पुराने रोहतक की बात है तो सोनीपत और झज्जर की बात। सोनीपत के सीटों का जरा एक एक सीट का जरा खोल दीजिए आज पूरा परत दर परत।
सोनीपत प्रॉपर ऐसा लग रहा था Congress चुनाव हार रही है, लेकिन जैसे ही सुरेंद्र पवार को जमानत मिली है, मुझे लग रहा है ये टिकट अब सीट फाइट में आ गई है, कुछ भी संभव है।
हम्म, हम्म,
लेकिन अभी तक निखिल आगे दिखाई दे रहा था अभी तक, लेकिन अब ये चीज़ बैलेंस है। गन्नौर की सीट पे आप हमने बात ही कर ली कि वहाँ देवेंद्र कादियान अच्छा मुकाबला दे रहे हैं। राई की सीट पे Congress का अपर हैंड है, खरखोदा की सीट पे भी Congress का अपर हैंड है, और जो गोहाना है, गोहाना सीट पे जगबीर मलिक जी के खिलाफ एक माहौल है, लेकिन चूंकि ये जो पुराना रोहतक में वही फिर हुड्डा फैक्टर लास्ट में चलता है, तो उनका चुनाव रिकवर हो जाएगा। लोग कहते हैं कि जगबीर मलिक से हमें कोई लेना देना नहीं है, हम तो हुड्डा को वोट दे रहे हैं, तो लास्ट में उनका भी दाव लगेगा।
राई पे सुना मैंने, कुछ लोगों ने बताया कि राई में फंसी हुई है Congress.
अगर राई सीट फंसी हुई होती तो मोहनलाल बड़ौली उस सीट को छोड़ते नहीं। मतलब जिस पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष है और वो कह रहा है मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, राजनीति में कोई व्यक्ति चुनाव लड़ने से इनकार करता है तो उसके दो ही कारण होते हैं, या तो उसको वो सीट जिससे चुनाव लड़ा क्लियर पता हो मैं हार रहा हूँ, या फिर उसको लग रहा हो कि मेरी पूरी पार्टी डूब रही है, इस तरह की वजह होती हैं उनकी। तो राई अगर ऐसी सेफ सीट होती तो मोहनलाल बड़ौली सबसे पहले मैदान में कूदते, उन्होंने नहीं कूदे हैं। इसका मतलब ये है कि उनको पता लग गया कि मेरे हालत यहाँ ख़राब है मेरी पार्टी की, इसलिए मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा।
नहीं, कहीं ऐसा भी तो नहीं है कि प्रदेश अध्यक्ष हैं, पूरे प्रदेश की कमान है, पूरे प्रदेश में जिताने की जिम्मेदारी ली है उन्होंने, तो इसलिए कुर्बानी दिया हो कि चलो हम नहीं लड़ेंगे चुनाव, पूरे सूबे में जिताएंगे और सरकार बनवाएंगे।
ऐसा हर गांव में होता है। एक आदमी ऐसा होता है जिसको लगता है ये पूरा गांव वही चला रहा है और <laughs> उसकी बेचारे की खुद की हैसियत इतनी नहीं होती। मोहनलाल जी उतने बड़े कद के व्यक्ति तो नहीं है कि वो पूरा haryana चला रहे हैं। haryana के मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष दोनों ही बेचारे लो प्रोफाइल नेता हैं, उनको उनके हलके से बाहर कोई नहीं जानता। और हमारे मुख्यमंत्री जी को तो उनके हलके में भी अभी लोग जानेंगे क्योंकि वो हलका ही बदल लेते हैं हर बार। तो मोहनलाल बड़ौली जी को ऐसा वहम मेरे ख्याल से तो नहीं होगा कि मुझे तो सारा देश जानता है। हाँ, ये सही है कि उनकी हवा खराब थी इसलिए उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा।
नहीं, ऐसा तो नहीं कि रामविलास शर्मा को रिप्लेस कर रहे हों कि अब रामविलास शर्मा के बाद ब्राह्मण फेस, क्योंकि पंडित भी लगा लिया, कौशिक भी लगा लिया।
कुछ लगा लो जी, कई बार है ना, रामविलास जी को haryana की राजनीति में कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। आज बीजेपी जो कुछ भी है उसमें रामविलास शर्मा का और कैप्टन अभिमन्यु का अहम योगदान है, इनके बुलाया नहीं जा सकता। ये अलग बात है कि आदमी के बुरे दिन आ जाते हैं। शेर अगर बूढ़ा हो जाए ना जी, हंसी सी, तो घास फिर भी नहीं खाता वो। तो रामविलास जी haryana की राजनीति के शेर हैं और उनका चाहे मान अपमान कितना भी हो। अब ये देखिए लॉयल्टी देखिए उस बंदे की कि उसकी टिकट कट गई, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं पार्टी के खिलाफ प्रचार नहीं करूंगा।
BJP Congress उनको भिवानी से चुनाव लड़ा रही थी, उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं लड़ूंगा, मैं घर बैठना पसंद करूंगा।
हम्म।
देखो दुश्मन का भी कहते हैं कि दाव तो अगर दुश्मन ने भी अच्छा मारा ना तो उसको भी सराहना की जानी चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
रामविलास शर्मा से ये जो आजकल के जो बीजेपी वाले हैं ना, इनको सीखना चाहिए उस बंदे से कि आदमी के बुरे अच्छे दिन आए, कम से कम उसका एक स्टैंड होना चाहिए। तो रामविलास जी का वो स्टैंड है और मैं उसकी कदर करता हूँ।
लेकिन एक बात है, जब रामविलास शर्मा की बात आई तो ये सवाल तो वाजिब है और आपने कहा सीखना चाहिए। किससे सीखें भाजपा वाले, मोदी से सीखें कि रामविलास शर्मा से सीखें? मैं इसमें कंफ्यूज हो जाता हूँ। मोदी जी कल आए थे haryana में, रैली किए, वहां रामविलास शर्मा का नाम भी नहीं लिया, आप टिकट नहीं दिए, बाहर कर दिए। ये भाजपा के कई लोगों की मैं पीड़ा सुना हूँ, पुराने नेताओं की, कि अरे कोई बात नहीं, टिकट नहीं दे सकते हो मत दो, इज्जत तो दे दो। ये मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में जो बहुत पुराने नेता भाजपा के हैं, जिनको सब पैदल हो चुके हैं बेचारे, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, टिकट नहीं देना है, नहीं दिया आपने, इज्जत दे दो ना, और कुछ नहीं चाहिए, इज्जत दे दो। इज्जत भी नहीं मिली रामविलास शर्मा को, मंच पे नाम ले लेते कि रामविलास शर्मा हमारे इस, मैं तो मानता हूं कि पितामह है, haryana बीजेपी के तो पितामह हैं, नाम तो ले लेते। तो जब नाम भी नहीं ले रहे हैं तब फिर रामविलास शर्मा से सीखें भाजपाई कि मोदी जी से सीखें?
जो पुराने नेताओं से सीखना छोड़ दिया ना हमने, वही गलती हम कर बैठे।
हाँ।
अच्छा होता कि हम आडवाणी जी से सीखते, जोशी जी से सीखते, रामविलास जी से सीखते। पुराने नेताओं के पास सीख तो होनी चाहिए और है भी उनके पास, लेकिन मुझे लगता है मोदी जी जब haryana के प्रभारी थे और उस समय रामविलास जी haryana के बड़े नेता थे, उस समय की कुछ टसल उनके बीच में रही होंगी, कुछ दर्द रहे होंगे।
हम्म। हम्म।
एक बार एक haryana के नेता की, मैं नाम नहीं ले रहा, वो कुछ बेचारे बसों में घूमते थे ऐसे, तो वो मेवात अपने एक दोस्त के पास जाते थे, तो वो चूंकि दोस्त थोड़ा समृद्ध व्यक्ति था तो वो अपने ड्राइवर से कहता कि साहब को फलानी जगह छोड़ाओ।
हम्म। हम्म।
तो कई बार रात को कहना पड़ता तो वो ड्राइवर खिंच जाता है, यार ये कोई आदमी है मुझे रात को तंग कर देते। तो, तो रास्ते में जाते टाइम उनको गालियां देते हुए जाते थे।
हम्म।
तो एक दिन वो haryana के मुख्यमंत्री बन गए, तो वो सीधा उनके घर गए पहले और वो ड्राइवर को कहा कि तू ड्राइवर ही है कुछ और बन गया।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो रामविलास जी ने कहीं ऐसी दुखती रख छेड़ रखी होगी उनकी। <laughs>
ये, ये रामविलास जी को लेकर के जो उदाहरण दिया, लेकिन खैर haryana में गुजारा है वक्त मोदी जी ने, हो सकता है यहाँ पर दरी की कहानी है, मोटरसाइकिल की कहानी है, तो हो सकता है कभी मोटरसाइकिल से उतार दिया हो। खट्टर साहब मोदी जी ने खुद कहा था कि मोटरसाइकिल पे बैठा के, स्कूटर बैठा करके जाते थे लेकर के, एक ही दरी पे सोते थे। अब हो सकता है कि पहले रामविलास जी की ही मोटरसाइकिल मांगी हो।
अभी वो अभी वो जि, जितनी तारीफ पहले मुख्यमंत्री की करते थे वो अभी नायब जी की भी उतनी करते हैं।
हाँ।
तो मुझे डर लग रहा है नायब जी का।
<laughs> मोदी के तारीफ से लोग डर जाते हैं। हाँ, जिस दिन तारीफ की थी, दिन में तारीफ की थी, शाम में कुर्सी चली गई थी खट्टर साहब की। झज्जर की बात भी कर लेते हैं, धर्मेंद्र भाई से बातचीत करने में बड़ा, मैं इस बात को रिपीट करता हूँ, बहुत मजा आता है मुझे। झज्जर, झज्जर की सीटों का जरा एक बार ब्यौरा।
देखिए, झज्जर में चुनाव लड़ रही हैं गीता भुक्कल जी।
हाँ।
मैं राजनीति से परे जाके एक बात कह रहा हूँ कि haryana विधानसभा में नब्बे लोग बैठते हैं, उनमें से अस्सी लोग वो होते हैं जिनको ये नहीं पता होता कि वो कहाँ बैठे हुए हैं, वो बस बैठ गए, नीति ने उनको वहाँ पहुँचा दिया।
हम्म।
बीस एक लोग ऐसे होते हैं जिनको पता होता है पार्लियामेंट्री प्रोसीजर क्या है, हमारा काम क्या है, ड्यूटी क्या है।
हम्म।
तो गीता भुक्कल जी वैसी नेता हैं, उनको पता होता है कि ये haryana है, मेरी जिम्मेदारी क्या है।
हम्म।
बहुत समझदार नेता हैं और ख़ास बात है वो एससी समाज से आती हैं। तो एससी समाज के आज के समय में haryana में देखो तो गिने चुने जो समझदार नेता हैं, जैसे बीजेपी में कृष्ण बेदी हो गई, Congress में गीता भुक्कल जी हो गई, और ये चुनिंदा से लोग, शैलजा जी हो गए, तो ये बहुत थोड़े से लोग हैं haryana में, उनमें से एक गीता भुक्कल जी हैं, बहुत अच्छी मेजोरिटी से चुनाव जीत रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है उनके चुनाव में किसी भी प्रकार की।
हम्म। हम्म। मतलब गीता भुक्कल विधानसभा जा रही हैं और जाना चाहिए। अगर, अगर जो बात बताई धर्मेंद्र भाई ने, अगर ऐसे जनप्रतिनिधि बैठे हैं विधानसभा में तो जनता का भला उसी में है। एक और चर्चा आपके साथ बैठे, एक प्रत्याशी की चर्चा में घूम रहा हूं तो सुना BJP, Congress, जजपा और चंद्रशेखर का गठबंधन, इनेलो और बहन जी का गठबंधन, इतने गठबंधन, चार तो हो गए, चार फोर्सेज, तो नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ प्रत्याशी कम बेस हो सकते हैं, तीन सौ साठ तो सीधे दिख रहे हैं। भाजपा ने एक वापस ले लिया, तीन सौ उनसठ मान लें, निर्दलीय भी हैं। एक प्रत्याशी के बारे में मैंने सुना कि haryana में जितने प्रत्याशी हैं उनमें सबसे ईमानदार प्रत्याशी है। मैं चेक करना चाह रहा हूं कि मुझे जानकारी मिली, नाम मैच करता है कि नहीं। क्या ऐसे किसी प्रत्याशी के बारे में आपको जानकारी है? नाम मैच अगर हो जाएगा तब मैं नाम खोलूंगा।
देखिए, मुझे लगता है कि पूरे haryana में आज के दिन अगर कोई प्रत्याशी वास्तव में ऑनेस्ट कह सकते हैं या जिसका राजनीति में आने का मकसद वास्तव में सेवा करना है, मुझे लगता है भिवानी में कामरेड ओम प्रकाश इकलौते हैं वो।
मैच कर गया है, मैच कर गया है।
ओम प्रकाश जी हैं भिवानी से, ये कांग्रेस ने लेफ्ट को दिया है, गठबंधन में एक सीट मिली है और कामरेड ओम प्रकाश यहाँ से मैदान में है। मैं गया था भिवानी और हो सकता है एक चक्कर और भी लग जाए। भिवानी में चुनाव कैसा वो लड़ रहे हैं ये तो धर्मेंद्र भाई से हम समझेंगे, लेकिन तारीफ मैं खूब सुना वहाँ पर पत्रकारों के साथ, आपके सामने एपिसोड भी आया होगा एक जो भिवानी के पत्रकारों के साथ, बड़ी कहानियाँ वहाँ पर सुना कि जी वो चुनाव में पाउच या सीसी इसकी बड़ी कीमत है शाम में, वो नहीं मना कर देते हैं कि नहीं जी खाना खा लो हमारे साथ, खाना खा लो, खाना खिला देंगे, बाकी वो सीसी पाउच वोट दो मत दो भाई, उसके बल पे हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो नाम बिल्कुल मैच कर गया है। तो कॉमरेड ओम प्रकाश पे भी थोड़ी सी बात कर लें। ये कॉमरेड ओम प्रकाश का क्या है बैकग्राउंड, चुनाव में है फाइट में या सिर्फ ईमानदारी लेकर के फिर घर बैठ जाएंगे अपनी? क्योंकि ईमानदारी को लोग पसंद नहीं करते ना, जनता भी नहीं पसंद करती, बड़ा दुर्भाग्य है, मैं तो बोल देता हूँ, जनता भी ईमानदार को नहीं वैल्यू देती है।
थोड़ा सा अक्सर मैं कहता हूँ आशीष जी कि पार्टियों का दोष नहीं है, जब लोगों का दोष है।
हाँ।
जब हम अच्छे आदमी को वोट नहीं देते तो पार्टियां अच्छे आदमी को टिकट नहीं देती।
हाँ।
जब हम अच्छे लोगों को वोट देना शुरू कर देंगे, पार्टियां अच्छे लोगों को टिकट देना शुरू कर देंगी। कामरेड साहब का चुनाव लड़ने का कोई इरादा नहीं था।
हम्म।
कामरेड साहब को तो जब फोन आया तो वो बस में बैठे कहीं जा रहे थे कि तुम फार्म भर दो अपना।
हम्म। हम्म।
चूंकि तीन सीट वामपंथ मांग रहा था कांग्रेस से, टोहाना, जींद और भिवानी, और तीनों जगह पे उन्होंने एक एक आदमी को कह रखा था कि अपने कागज वागज तैयार करके रख लो, हम मांग रहे हैं, मिल जाएगी तो आप फार्म भर देना।
हम्म।
तो कामरेड साहब चूंकि मेरे से बहुत परिचय है उनका, मतलब आप जिस आदमी को आप और मैं करीबन एक साल से एक दूसरे को जानते हैं तो आपको आभास हो जाता है कि ये आदमी किस तरह का इंसान है। लेकिन कामरेड साहब को मैं पिछले दस पंद्रह साल से जानता हूँ और मेरा और उनका ऑफिस ऊपर नीचे था, मतलब वो नीचे बैंक के मैनेजर थे, मेरा दैनिक भास्कर का ऑफिस ऊपर था।
हम्म।
तो अक्सर रोज शाम की चाय हम साथ लिया करते थे। तो कामरेड साहब ने तो जीवन में कभी नहीं सोचा। इवन <laughs> उनकी कहानी बड़ी दिलचस्प है। उनके पिताजी बहुत अमीर आदमी थे, उनके ईंट भट्टे क्रेशर सब कुछ था, और उनके दो भाई हैं, वो थोड़ा मानसिक रूप से मंद है, तो इकलौते ही लगा लीजिए आप कामरेड साहब।
हम्म।
तो उनके पिताजी ने कहा कि अपना बिजनेस संभालो। बोले नहीं पिताजी, मैं तो मतलब वामपंथ में मेरा मन है और मैं गरीब गुरबों की लड़ाई लड़ना चाहता हूँ। उनके पिताजी के बिजनेस बंद हो गए उनके चक्कर में, और वो आपको कहीं भी दिखा, पहले वो क्या था, साइकिल पे चलते थे, तो उनकी बेटी की जब शादी होगी वो स्कूटी घर पे रह गई, तो फिर वो अपग्रेड हो गए स्कूटी पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मैक्सिमम स्कूटी है उनके पास। उनका एक बेटा है, वो इसरो में साइंटिस्ट है, और इकलौते ऐसे कैंडिडेट है वो haryana के जो ये कहते हैं कि भाई ऐसा है, मैं सिर्फ पाँच साल के लिए मौका मांग रहा हूँ आपसे, पाँच के बाद मैं मेरा मतलब शरीर साथ नहीं देगा, पाँच साल आपको अगर अपने काम करवाने तो मुझे वोट देना, नहीं तो किसी और को दे देना, कोई दिक्कत नहीं है मुझे।
हम्म।
तो वो असल में जो भिवानी है, भिवानी में मैं 2007 से हूँ सर, भिवानी में मेरा बहुत लंबा अनुभव रहा है।
हम्म।
भिवानी का दुर्भाग्य है कि भिवानी को अच्छे लीडर्स नहीं मिले हैं और वहाँ काम करने की ज़रूरत है। तो पहला ऐसा चुनाव होने जा रहा है भिवानी में जहाँ कास्ट नहीं है, वहाँ डेवलपमेंट एक मुद्दा है और उस सांचे में वो बिल्कुल फिट बैठते हैं। तो मुझे लगता है कि लोग इस बार एक आदमी, देखो इस बार विधानसभा में शराबी पहुंचेंगे, तस्कर पहुंचेंगे और अपराधी भी पहुंचेंगे जिनके ऊपर मुकदमे दर्ज हैं, समाज सेवी भी पहुंचेंगे कथित रूप से, अमीर भी पहुंचेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन अगर एक मतलब साधारण व्यक्ति जनता का प्रतिनिधि पहुंच जाएगा तो क्या बुरी बात है, पहुंच जाना चाहिए। अगर वो विधानसभा पहुंचते हैं तो चाहे सरकार किसी की भी हो, ये तय मानिए कि haryana के जो हित हैं अगर उनमें खिलवाड़ होगी तो एक आवाज़ जरूर कामरेड ओम प्रकाश की वहां से उठेगी। दूसरा, आजकल एक बड़ा धनबल और जनबल का चुनाव है। लोग कह रहे हैं कि अगर एक सीट भी कम पड़ गई और अगर वहां पे निर्दलीय प्रत्याशी हुआ तो वो उसको बीजेपी खरीद लेगी।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मैं कहता हूं कितनी सीटें कम पड़ जाएं, कामरेड ओम प्रकाश को कोई खरीद के दिखाए, दोबारा चुनाव ही हो सकते हैं, उसको नहीं खरीदा जा सकता।
हम्म।
वो इस तरह का व्यक्ति है, तो ऐसे व्यक्ति को चुना जाना चाहिए, ये प्रदेश के हित में है। बाकी संदेह है मुझे कि लोग, ऐसा हुआ नहीं आज तक कि अच्छे आदमी को किसी ने वोट दिए हों, लेकिन वहाँ पे अब है इशू।
हम्म।
अब बहुत सारे लोग फोन, अब एक लड़के का मैसेज आया होता है, जी मैं बेंगलोर में हूँ, मैंने फ्लाइट की टिकट केवल इस बात के लिए बुक कराई कि मैं कामरेड ओम प्रकाश को वोट दे सकूँ। तो ऐसे सेंटिमेंट है वहाँ लोगों के।
गजब, ये बंगलुरु से आ रहे हैं तो ये कामरेड के लिए उपलब्धि है और होना चाहिए। स्कूटी जानी चाहिए, स्कूटी जो भिवानी में घूम रही है, स्कूटी जानी चाहिए विधानसभा तक। एक अगर एक ऐसा विधायक एक बैठ गया ना, बिल्कुल धर्मेंद्र भाई की बात से मैं सहमत हूँ, एक बैठ गया, कल को मान लिया माहौल है कि कांग्रेस की सरकार आ रही है, कांग्रेस की सरकार पर भी एक अकेला लगाम लगा सकता है ऐसा विधायक हो अगर। ये नहीं है कि वो कांग्रेस के साथी हैं तो कांग्रेस को या हुड्डा जी को एकदम लिबर्टी होगी मनमाना करने का। वहां पर भी ऐसे लोग सब पर जो अपने पिताजी के सौ करोड़ की संपत्ति में अपने ही पिताजी के कारखाने में, फैक्ट्री में मजदूरों को लेकर के अनशन पे बैठ जाए, <laughs> वो, वो वैसे लोग तो सरकार में भी, अपने भी सरकार में उंगली उठाने से नहीं परहेज करेंगे। भिवानी वाली सी, भिवानी जिले में ही वो भी हैं जो छः महीने में सरकार गिराने की बात करते हैं कि कांग्रेस की बन जाएगी तो भी गिरवा देंगे सरकार।
एक है ना, एक बाबा था सर, और वो ना कुछ उल्टा सुल्टा बोल दिया करता था।
हाँ।
तो एक दिन उसको दस्त लग गई, तो वो एक घर में, पुराने टाइम की बात है ये, वो एक घर में गए कि माइक थोड़ी खिचड़ी बना दोगे, मुझे दस्त लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
बोले बैठो बाबा बना देती हूँ। तो हारे में खिचड़ी बनी, वो टाइम लगता है उसको बनने में।
हम्म।
इतनी देर में बाबा, उनका कच्चा घर था, बाहर बैठा था, तो उसने दरवाजे की तरफ देखा, दरवाज़ा थोड़ा कंजस्टेड था, तो वो जब खिचड़ी लेके वो आई महिला, तो बाबा ने कहा कि बेटा एक बात पूछूं, बुरा ना मानो तो।
हम्म।
बोले पूछो बाबा। बोले तो अगर तुम्हारे कोई मर जाए तो अर्थी लेकर कैसे निकलोगे तुम इस दरवाजे से? तो सबको बुरा लगेगा, एक तो मैं खिचड़ी लाई हूँ। तो उसने खिचड़ी बाबा की झोली में डाल दी। अब वो गर्म खिचड़ी थी, वो झोली से वो टपकने लग गया। तो तो रास्ते में आप जैसा कोई मिला भक्त, उसने कहा बाबा ये झोली से क्या टपक रहा है? बोला बच्चे ये मेरी जुबान का रस टपक रहा है। तो लो लोहारों में जो जेपी दलाल जी, उनके जुबान का रस टपकता है ये, उनको दुश्मन की जरूरत नहीं है, वो अकेले खुद के ही दुश्मन काफी हैं। आप देखो किसान आंदोलन के दौरान वो कृषि मंत्री थे, उन्होंने कहा ये किसान तो घर भी मरते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो कई लोग सेल्फ गोल करने में माहिर होते हैं और वैसे ही अपने जेपी दलाल जी हैं। और haryana में एक अजीब सा संयोग बनता है कि वहाँ जो वित्त मंत्री होता है वो अगला चुनाव नहीं जीतता है।
हम्म।
haryana में काफी लंबे समय से हो रहा है।
हम्म। हम्म, कैप्टन अभिमन्यु पिछली बार ताजा उदाहरण है।
हाँ, कैप्टन अभिमन्यु हैं, उससे पीछे चौधरी बीरेंद्र सिंह हैं, हर बार ऐसे ही हो रहा है। तो इस बार वहाँ भी चुनाव बहुत मुकाबले में, ऐसा नहीं कि मतलब जेपी दलाल भी हारा बैठा है, पर टफ मुकाबला है और पार्टिया की जितनी मेहनत है उसके मुकाबले में अगर और एक कुछ लहर पे वोट आता है, उस हिसाब से देखा जाए तो उनका चुनाव फंसा हुआ चुनाव है, कुछ भी हो सकता है।
वहाँ सुना हो कुछ बगावत का भी इशू है, Congress में कुछ भीतरघात हो रहा है क्या?
नहीं, वो भीतरघात वाला तो चला गया जी।
अच्छा।
वहां पे दो लोग टिकट मांग रहे थे, चौधरी सोमवीर सिंह और राजवीर फरटिया। चौधरी सोमवीर सिंह चले गए बारडा में, वहां से Congress ने उनको टिकट दे दी, तो भीतरघात का कोई इशू वहां पे नहीं है लोहारू में।
अच्छा, एक बड़ी जब भिवानी आपका इतना लंबा अनुभव रहा है, एक बड़ी हॉट सीट है तोशाम की। एक ही परिवार है, विरासत है, उस छोटू राम से जुड़ी हुई और वीरेंद्र सिंह अब आगे वो इनका है बंसीलाल, बंसीलाल का परिवार, सॉरी क्षमा कीजिएगा, बंसीलाल का परिवार और उनकी विरासत है। भाई बहन आमने सामने है, क्या भाई बहन में कौन भारी नजर आ रहा है?
देखिए सर, भारी हल्का तो अलग विषय है, लेकिन तोशाम चूंकि मेरे गांव से बिल्कुल दस किलोमीटर दूर, मेरा मतलब घर जैसा है तोशाम, और तोशाम का मैं एक एक गांव, उसके प्रमुख व्यक्ति ये तक जानता हूँ, बात भी होती रहती है, मैं चूंकि काम भी बहुत लंबा रहा है वहाँ पे।
हाँ।
तोशाम का वोटर इस बार अजीब सी स्थिति में है। जब से उन्नीस सौ बावन से चुनाव हो रहे हैं haryana में, तोशाम के वोटर को इस कंफ्यूजन का पहली बार सामना करना पड़ा है कि हम वोट किसको दें।
हम्म।
अभी तक क्या होता था, वहाँ दो ही तरह के वोटर थे, एक चौधरी बंसीलाल को पसंद करने वाला वोटर और एक चौधरी बंसीलाल को पसंद नहीं करने वाला वोटर। तो जो पसंद नहीं करने वाले वोटर थे उनमें से दो तीन कैंडिडेट खड़े होते थे, और बंसीलाल को पसंद करने वाला वोटर या तो बंसीलाल जी खड़े होते उनको वोट देता, या उनके बेटे को वोट देता, या उनकी पुत्र वधु को वोट दे रहा था, तो कोई कंफ्यूजन नहीं था किसी प्रकार का।
हम्म।
तो शाम में चौधरी बंसीलाल परिवार तभी चुनाव हारा जब उनका जो एंटी वोट था वो एक कैंडिडेट वहां से खड़ा हो और वो एक साथ वोट डाल दे, तब वो हार जाते थे चुनाव।
हम्म।
वहां पे दो या तीन चुनाव हार के हैं वहां पे। इस बार ऐसा हो रहा है तोशाम के लोगों में कि वहां पे कोई एंटी वोट नहीं है, एक ही तरह का वोट बच गया है जिसमें उनको चूज करना है कि हम बंसीलाल के पोते को वोट दें या बंसीलाल की पोती को वोट दें।
हम्म। हम्म।
थोड़ा सा एज इस बात का अनिरुद्ध को मिलता है। देखिए चुनाव होता है, आपको अपनी एक लाइन खींचनी होती है, पॉजिटिविटी की लाइन, नेगेटिविटी की लाइन। किरण चौधरी ने अपना जो भतीजे हैं उनको, उनके ऊपर हर तरीके से हमले बोले हैं, बहुत मतलब जो नहीं बोले जाने चाहिए परिवार।
हम्म। हम्म।
अनिरुद्ध ने ये मर्यादाएं कायम रखी हैं, जो अपने दादा वाली मर्यादाएं हैं उसने कायम रखी। उन्हें कहा कि मैं अपनी चाची और बहन के बारे में एक शब्द नहीं बोलूंगा, ये चुनाव है, या तो आप वो उनको चुने या मुझे चुने, मैं अपने दादा के नाम पे वोट मांग रहा हूँ, विकास के लिए वोट मांग रहा हूँ, तो मुझे चुने। दूसरा क्या है कि वहाँ पे अभी दस साल से किरण चौधरी Congress में ही थी, वो BJP में तो अब आई हैं, तो दस साल से haryana में कांग्रेसी सरकार भी नहीं थी, तो वो जो इलाका है दस साल से तो डेवलपमेंट में पिछड़ ही गया।
हम्म। हम्म।
अब जब लोगों को लग रहा है कि कांग्रेसी सरकार बन सकती है और ये भी कंफ्यूजन नहीं है पोता पोती में किसको दें, बंसीलाल जी को भी वोट देना है, तो वो एज अनिरुद्ध को मिल रहा है कि पांच साल क्यों हम और मतलब डेवलपमेंट के साथ क्यों ना हो।
विपक्ष में जाए, हाँ। हम्म।
तो अनिरुद्ध और लोकसभा चुनाव में, और एक फैक्टर और बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर वहां पे, चौधरी धर्मवीर सिंह जी खुल के मदद कर रहे हैं किरण चौधरी जी की, और चौधरी धर्मवीर जी का जीवन चौधरी बंसीलाल परिवार का विरोध करते हुए गुजरा है, लेकिन वक्त देखो कि उनको, और उन वो इतने शार्प पॉलिटिशियन है कि वो जिसकी मदद करते हैं लोग समझ जाते हैं कि ये हार रहे हैं।
हम्म। हम्म। <laughs> ये, ये गजब है हालत। लेकिन एक बात मैं आत्मसंतुष्टि, अपनी तारीफ नहीं करना है, आत्मसंतुष्टि मुझे मिली कि जो मैंने ग्राउंड पे जो मैं देखा था, आज धर्मेंद्र भाई उस पर मुहर लगा रहे हैं। मैं गया था और मेरी जो तोशाम की रिपोर्ट थी उसको आप देखिएगा, अनिरुद्ध के गांव की एक सभा को भी मैंने कवर किया, अनिरुद्ध से बातचीत भी की थी और यही अंतर बताया था जिस तरह से किरण चौधरी अनिरुद्ध को लेकर के जिस तरीके की बयानबाजी हुई है, अनिरुद्ध ने जस्ट बिल्कुल उलट यहां तक कहा कि अगर मेरी चाची, जहां पर मैं गया था जनसभा में देखा, वहां पर अनिरुद्ध ने बोला ये तो मेरी बहन है, मेरी चाची, उनको कभी भी आप उन विरोध मत करना कोई भी कि हमारे लिए आप उनका विरोध कर दो, उनको सम्मान देना मेरी चाची और मेरी बहन को, वो कुछ भी मुझे कह सकती हैं, उनका अधिकार है। ये बड़ी बात है, सियासत में बड़ी लकीर खींचना होता है, जबकि आजकल सियासत में लकीर मिटाई जाती है, दूसरे की लकीर मिटाई जाती है। पांच सबसे हॉट सीट जिस पर धर्मेंद्र कंवारी की नजर है पूरे haryana में, कौन सी?
तोशाम है सर।
हाँ।
आदमपुर है, ऐलनाबाद है,
हम्म। हम्म।
और रानिया है और डबवाली है।
हम्म।
ये पांच मेरी हॉट सीट हैं। और इसकी लिस्ट को थोड़ा सा और बड़ा करते हैं, लाडवा भी है और प्रॉपर करनाल सीट भी मेरी मतलब पसंद की सीट, और महम, ये करीबन नौ दस सीटें बनती हैं। इन पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा मतलब दिन में अगर पचास सौ फ़ोन कर रहा हूँ तो उनमें तीस इन सीटों से संबंधित होते हैं।
रानिया का क्या हाल है अभी?
रानिया का वहाँ पे वो बागड़ी बेल्ट है जी हमारी, तो आप पूरे haryana को जिस दृष्टि से देखते समझते हैं, आप सिरसा को वैसे नहीं देखना समझना चाहिए। वहाँ पे जीपड़ी और बंदूकड़ी दो फैक्टर होते हैं। वो लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों के काफ़ी लोग पसंद करते हैं और थोड़ा बंदूक कल्चर वहाँ पे है। तो रानिया में कल तक ऐसा लग रहा था जैसे चौधरी रणजीत सिंह कोई फैक्ट्री नहीं है, अब वो एक बहुत बड़ा फैक्टर वहाँ पे बन के उभर आए हैं।
हम्म, हम्म।
बीजेपी ने कंबोज को टिकट दी है और अर्जुन चौटाला वहाँ से काले रंग की डेढ़ सौ फॉर्चुनर के काफिले में चलते हैं। वहाँ पे हमारे एक साथी पत्रकार साथी भी सरो मित्तर जी भी हैं। तो रानिया चचू चार कोण के मुकाबले में आप उसको कह सकते फंसी हुई सीट है, काफ़ी फंसी हुई सीट है वो, कौन निकल जाए कुछ नहीं कहा जा सकता।
डबवाली?
डबवाली में सारी चीज़ें को होते हुए मुकाबला तो देखो वहाँ आदित्य चौटाला और अमित सिहाग के बीच में है, पर जिस तरह मैंने कहा गीता भुक्कल जैसे विधानसभा पहुंचनी चाहिए वैसे अमित सिहाग भी पहुंचना चाहिए। वो बहुत अच्छा पार्लियामेंट्रियन है तो वो चुनाव निकाल लेगा।
बिल्कुल सही बात, एकदम अमित सिहाग, हम डबवाली की रिपोर्ट बता दिए थे तो बताए थे, उतना विनम्रता में देखा नहीं, सामने आकर के पूछ रहा जी आपको किससे मिलना, हमने कहा अमित सिहाग जी, मैं ही अमित सिहाग हूँ। हम लोग देखते हैं प्रत्याशियों का लाव लश्कर, पहले तीन चार आते हैं मसल वाले, फिर वो सफारी सूट वाले, तब प्रत्याशी आता है।
हालांकि आदित्य देवीलाल जो उनके शायद रिश्ते में चाचा ही लगते होंगे, तो आदित्य देवीलाल बढ़िया आदमी है, पर वो चूंकि अभी बीजेपी छोड़ के आए हैं तो मुकाबला उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। एक और भी कैंडिडेट वहाँ दिग्विजय चौटाला जो अभी तक बेचारे चुनाव लड़ रहे हैं, जीत नहीं पाए हैं, तो मुकाबला तो है देवीलाल परिवार के बीच में ही, और ये चूंकि उनके अलाइंड है, थोड़ा सा दूर है परिवार में। अमित शाह की वर्किंग मुझे लगता है कि काम आ रही है, उनका जो काम उन्होंने किए हैं। सिंपलिसिटी कई बार आदमी को थोड़ा सा दूसरों से आगे खड़ा कर देती है, वैसे ही अमित शाह है।
करनाल शहर,
करनाल शहर बीजेपी लूज कर रही है इस बार, मुझे जो लगा। मैं करनाल मतलब मेरे बहुत फ्रिक्वेंटली दौरे होते हैं, बेटी पढ़ती है मेरी उधर, तो मैंने इस बार अपने भतीजे से पूछा, अरे ये पंद्रह अगस्त पे झंडे कम लग रहे हैं छतों पे, तिरंगा तो यहाँ तो लहराता था मोदी जी के एक आह्वान पे। तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा कि चाचा हो गया है काम इनका। तो जब आदमी कुछ सेंटिमेंट से चीज़ों को समझ सकता है, तो करनाल सीट पे उसी दिन बीजेपी चुनाव लूज कर गई थी जिस दिन नायब सैनी जी लाडवा की तरफ मूव करे थे। सुमिता सिंह एक मतलब
हम्म। समिता सिंह, समिता सिंह वहां पर दो प्रत्याशी दोनों तरफ से दो दावेदार और थे, लेकिन समिता सिंह वही वहां पर मैंने स्थानीय लोगों से बात की तो उन्होंने कहा कि जीत समिता सिंह के किस्मत में थी, हार उनके किस्मत में थी जो पिछली बार हारे थे।
हाँ जी, समिता सिंह है ना, समिता सिंह में मतलब धरती पकड़ नेता है वो।
हाँ। हाँ।
अगर उनको इस उपचुनाव में भी टिकट मिली होती, वो बहुत बढ़िया, मतलब पच्चीस हजार वोटों से नायब सैनी जी को नहीं जीतने देती वो किसी भी सूरत में। इस बार Congress का वहाँ पे माहौल है और जीत सकती है Congress वो सीट।
लाडवा।
लाडवा सीट पे जी सेवा और मेवा दोनों चीज़ें हैं। नायब जी नायब खिलाड़ी हैं, मेवा सिंह Congress के कैंडिडेट हैं और मेवा सिंह की जो इमेज है और जो कास्ट पॉलिटिक्स है वहाँ पे, वो ये कहती है कि इतनी आसानी से तो नायब जी को नहीं जीतने देंगे। अगर चुनाव जैसा बीजेपी करती है कास्ट पॉलिटिक्स पे, अगर वैसा कुछ किया तो नायब जी के साथ कुछ भी हो सकता है। हाँ, वहाँ के लोग थोड़े से, यहाँ के जो जाट लैंड के जो जाट हैं और लाडवा के जो जाट हैं, उनमें दिन रात का अंतर है। वो बहुत सिंपल सोबर अच्छे लोग हैं, तो हो सकता है वो कास्ट के बेस पे चुनाव ना करके सोचेंगे चलो मुख्यमंत्री को क्यों हराया, वो अलग बात है। लेकिन अगर मेवा सिंह ने अच्छा चुनाव किया तो मुकाबला बनेगा उस चुनाव।
वहां पे ब- पता चला कि उस सपना बड़शामी के भरोसे हैं नायब सिंह सैनी।
सपना तो मुझे लग रहा है कि तीन चार हजार वोटों का उनका है नहीं, बिल्कुल आमने सामने का मुकाबला है। बड़शामी के देखिए अब लोग समझदार हैं, अब वो जो 2019 का चुनाव है उसके बाद वो तीसरे किसी व्यक्ति को वोट देते हुए हिचकते हैं, क्योंकि उनको ये एक मैसेज है, ये Congress ने ये मैसेज कर दिया या फिर परिस्थितियों ने ऐसा मैसेज दे दिया haryana में कि तीसरे आदमी को वोट देने का मतलब है कि वोट वोट भी बीजेपी को जा रहा है।
हम्म।
तो इसलिए अदर्स की हालत ज़्यादा अच्छी नहीं है haryana में इस बार।
आज तो एंट्री हो गई कुमारी सैलजा की, बड़े दिन से haryana को इंतजार था। भाई लीडर तो हैं, बड़ी लीडर हैं। आपने पहले ही कहा कि जो इस ब- haryana ने जो अच्छे लीडर्स दिए हैं, जो अच्छे पार्लियामेंटेरियन हैं, उनमें से हैं। नाराज थी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, ये तो सब लोग जाना नाराज थी, लेकिन आ गई और राहुल गांधी के साथ आई हैं, राहुल हाथ पकड़ के लाए हैं। क्या फर्क होगा इसका?
मुझे लगता है मेरे वीडियो को सीरियसली देखते हैं वो। मैंने लिखा था अगर वो राहुल गांधी का हाथ पकड़ के रैली में आई तो, तो लगता है ऐसा <laughs> खैर ये, लेकिन आप haryana थोड़ा अलग प्रदेश है आशीष जी। आप यहाँ पे अगर एससी कम्युनिटी की बात करें तो जाट यहाँ पे अपने नाम के साथ चौधरी लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे एससी कम्युनिटी भी उतना ही बराबरी का अधिकार रखती है।
हम्म। हम्म।
आप ये चीज़ों की कल्पना दूसरे राज्यों में नहीं कर सकते। यहाँ पे दलितों के बहुत बड़े नेता चौधरी चांदराम हुए हैं, यहाँ पे दलितों के बहुत बड़े नेता चौधरी दलबीर सिंह शैलजा के पिताजी हुए हैं, यहाँ पे चौधरी जगन्नाथ हुए हैं।
हम्म। पिताजी, हाँ, हाँ।
मतलब यहाँ पे आप कास्ट का जहर हमारे haryana में उतना नहीं है जितना लोग करते हैं। ये तो चलो बीजेपी आने के बाद चूंकि इन्होंने कास्ट पॉलिटिक्स में एक्सपर्ट हैं ये लोग, नहीं तो haryana बहुत मस्त स्टेट है। हम इतना ज़्यादा सोचते नहीं हैं इन चीज़ों के बारे में, बराबर बराबर सही है सबका सारा काम। और रोहतक में तो आपको एक खास बात दिखेगी रोहतक में आप अगर किसी पंजाबी कम्युनिटी के आदमी को पकड़ोगे और उससे बात करोगे तो आप एहसास नहीं कर सकते कि ये जाट नहीं है। यहाँ पे मतलब haryana का आदमी में सारे कल्चर जाटों वाला ही है सबका। तो चौधरी दलबीर सिंह के जो बेटी हैं शैलजा, निश्चित तौर पे एक बहुत बड़ी नेता है, उनको आप इग्नोर नहीं कर सकते। उनको थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की तरफ से हुई तो आप देख लो चार पांच दिन कैसे गुजरे हैं इनके। शैलजा जी एक्चुअली में haryana के दलित समाज का एक सपना है और सपना ये है कि कभी हम भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं। तो वो जब जब भी फील्ड में आती हैं, दलितों में haryana में नया एक उत्साह बढ़ता है उनका। और टिकट किसने बांटी किसने दी ये एक अलग विषय है, लेकिन मुख्यमंत्री बनाता है गांधी परिवार। तो वो एक सपना लोगों के दिमाग में है और शैलजा जी के आने से Congress को फायदा होगा। उस उनका खड़ा रहना भी मतलब Congress के लिए बहुत बेनिफिशियल है।
नब्बे में कितनी सीट?
थोड़ा मुश्किल सवाल है थोड़ा, क्योंकि एक या दो तारीख को थोड़ी क्लियर सिचुएशन पे बात।
आज की तारीख में, आज की तारीख में धर्मेंद्र कंवारी के हिसाब किताब में बही खाता में बहुत दुरुस्त चीजें रहती हैं।
नहीं सर, आज मैंने कल परसों ही कैलकुलेशन की थी, उसमें मुझे लग रहा है 51 सीटें मतलब Congress जीत सकती है बहुत आसानी से, 9 सीटें बीजेपी बहुत आसानी से जीत सकती है, बाकी 30 सीटों पे मुकाबले हैं। तो Congress की सरकार बनने में मुझे किसी प्रकार का संदेह नजर नहीं आ रहा। और अगर ये इस बार भी सरकार नहीं बना सकते तो फिर ये कभी नहीं बना पाएंगे।
कभी नहीं बना सकते। मैं कहा ना कि बड़े बेबाकी से बताते हैं, कभी नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं।
अभी नहीं तो कभी नहीं।
और गौर करने वाला बात है, जो बही खाता धर्मेंद्र कंवारी भाई का है, ये बही खाता साठ में इक्यावन, इसको समझना होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं नब्बे में इक्यावन दिया, ये साठ में इक्यावन और नौ है, बाकी तीस तो फंसी है। वो बाकी तीस फंसी में किसके पास कितना जाएगा, तस्वीर और साफ होगी। बता रहे हैं एक तारीख दो तारीख, तो हम लोग तो संपर्क में रहते हैं, वो जो अपडेट होगा बही खाता वो भी बताएंगे। लेकिन साठ में इक्यावन नौ का स्कोर है। फिलहाल इजाजत लेते हैं, लेकिन धर्मेंद्र कंवारी के जो सटीक टिप्पणियां होती हैं वो हम लेके आएंगे आप तक बार बार। ये चुनाव तक भी लाएंगे, चुनाव के बाद भी लाएंगे। जब haryana की बात होगी तो धर्मेंद्र कंवारी के साथ जरूर वो बात होगी। फिलहाल इजाजत दीजिए। धर्मेंद्र भाई को बहुत बहुत धन्यवाद। और गुरुकुल ऑफ पॉलिटिक्स में ऐसे ही राजनीति का पूरा पोस्टमार्टम जो कहते हैं ना, पोस्टमार्टम करते रहें धर्मेंद्र भाई। उस पोस्टमार्टम से haryana की सियासत को हम भी थोड़ा समझ, समझ पाएंगे, हमें भी मदद मिलेगी। आगे इस पॉलिटिक्स, गुरुकुल ऑफ पॉलिटिक्स पर हमारी भी नज़र रहेगी और आप लोग भी नज़र रखिएगा उस पर। वहाँ पर पोस्टमार्टम, पॉलिटिकल पोस्टमार्टम होता है, तो उस पर आप भी नज़र रखिएगा। इजाज़त दीजिए हमें, नमस्कार।